नमस्कार, Festive Food Recipes में मैं सौम्या आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम celebrate कर रहे हैं Anant Chaturdashi और गणपति विसर्जन, और उसके स्पेशल मौके पर मैं बना रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही कम टाइम में बनने वाली ये मिठाई, जो कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो फेस्टिवल स्पेशल रेसिपीज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाले सभी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। शुरू करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने ऐड किया है वन फोर्थ कप देसी घी। आपको घी इसमें मेल्ट करके यूज़ करना है और इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ कप जितना दूध। तो यहाँ पर पहले मैंने आधे कप दूध ऐड किया है इस घी के साथ में, और अब हम इसमें ऐड करेंगे milk powder. यहाँ पर मैंने दो कप milk powder यूज़ किया है। आपको इस रेसिपी के लिए milk powder का यूज़ करना है, आप इसके लिए डेयरी वाइटनर का इस्तेमाल मत कीजिएगा। ये जो milk powder है बहुत आसानी से आप ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने इसको गैस पर नहीं रखा है, सिर्फ पहले हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अभी मैंने आधे कप दूध डाला था, बाकी बचा हुआ जो दूध है वो भी हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे, यानी एक कप जो दूध है वो भी यहाँ ऐड करेंगे और इस तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें, और जो भी लम्स होंगे भी वो आगे के स्टेप में जब हम इसे आगे कुक करेंगे तो ये बहुत आसानी से फूट जाएंगे और बिल्कुल सॉफ्ट और स्मूथ हमारी बर्फ़ी रेडी होगी। तो ये देखिए, मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ और ये जो बर्फ़ी बनती है इसका टेस्ट बिल्कुल मावा बर्फ़ी जैसा आता है, जैसे मावे का टेस्ट होता है सेम वैसे ही टेस्ट आपको मिलेगा। और इसको खाने के बाद कोई ये नहीं बता सकता है कि इसको हमने milk powder से तैयार किया है। ये देखिए, मैंने इसको अब गैस पर रख दिया है और गैस के फ्लेम को अभी मैंने मीडियम पे ऑन किया है और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मैंने दूध बाकी बचा हुआ डाल दिया था जिसकी वजह से अभी थोड़ा सा लिक्विड ही लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये गैस, जैसे जैसे ये पकना शुरू होगा ये अपने आप थोड़ा लूज़ होना स्टार्ट हो जाएगा। और ये देखिए, क्योंकि हमारा जो milk powder होता है उसमें भी थोड़ी स्वीटनेस होती है, जिसकी वजह से ये अपना मॉइस्चर रिलीज़ करेगी और ये जो बैटर है आपको थोड़ा सा पतला लगने लगेगा। ये देखिए इस तरीके से। अब हमने गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना है, हमें तेज़ नहीं करना है इसमें गैस को, और हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। आप देखिए इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं और आपको इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। अगर आप इसे छोड़ देंगे तो काफ़ी जल्दी से सरफेस पे चिपक कर जल सकता है। तो आपको लगातार चलाते हुए इसे पकाना है और हमें इतना इसे पकाना है कि जब ये पूरा जो हमारा जिस पैन में आप बना रहे हैं या कढ़ाई में बना रहे हैं वो पूरा सरफेस जब तक लीव ना कर दे। तो अभी हम यहाँ पर इस तरीके से चलाते हुए इसको कुक करते जाएंगे। आप इसे प्रसाद के लिए, भोग के लिए, किसी के लिए भी बना सकते हैं, बहुत ही ईजिली बन जाती है। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है एक कप पिसी हुई चीनी।
इस रेसिपी के लिए आप पिसी हुई चीनी का ही इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि ये इंस्टेंट बर्फ़ी है। अगर आप नॉर्मल चीनी डालते हैं तो उसको घुलने में काफ़ी टाइम लगता है और हो सकता है वो प्रॉपर नहीं भी घुल पाए, क्योंकि ये काफ़ी जल्दी थिक हो जाएगा, जिसके कारण वो फिर मुंह में चीनी का टेस्ट आएगा। तो इसीलिए आप इसमें हमेशा चीनी को पीस करके ऐड कीजिएगा। और ये देखिए चीनी के भी जो लम्स हैं वो आसानी से इसमें मेल्ट हो जाएंगे और चीनी भी थोड़ी सी अपना मॉइस्चर रिलीज़ करेगी, जिसके कारण ये फिर से पतला आपको दिखने लगेगा। लेकिन आपको लगातार इसे चलाते हुए कुक करते जाना है। और ये देखिए अब ये इस तरीके की कंसिस्टेंसी पे आ गया है, हल्का थिक होना स्टार्ट हो गया है। अब इसे आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना। जैसे मावा होता है ना, मावा जैसे हम बनाते हैं तो लास्ट में जब वो थिक होने लगता है तो उसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ा जाता। सेम वही तरीके से हम यहाँ पर भी बना रहे हैं बर्फ़ी। और देखिए बर्फ़ी जमने लायक हुई है या नहीं, ये भी हम यहाँ पर टेस्ट करके आपको दिखाएंगे कि कैसे आप परफेक्ट बर्फ़ी बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको चलाते हुए पैन को चेक कर लेना है कि ये हमारी जो बर्फ़ी है जमने लायक हुई है या नहीं। आपको इस तरीके से प्लेट पर थोड़ा सा पोर्शन निकालना है इसका और हल्का सा इसको ठंडा होने देना है। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो आपको देखना है कि ऐसे उंगली पे लेने पे ये चिपक तो नहीं रहा है। ये चिपक रहा है इसका मतलब ये भी रेडी नहीं है। हमें इसे थोड़ा सा और पकाना पड़ेगा, क्योंकि ये देखिए जैसे ही मैं छू रही हूँ ये चिपक रहा है फिंगर पे। और अब देखिए मैंने यहाँ पर हल्का सा हाथों पर घी लगाया, उसके बाद जब मैंने इसका बॉल उठाया थोड़ी देर के बाद, इसे और पकाने के बाद, तब ये देखिए तब ये आसानी से इसका एक छोटा सा बॉल सा बनने शुरू हो गया। अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इतना पका हुआ हमें इसके लिए मिक्सचर चाहिए। अगर ये इतना पका हुआ नहीं है तो बर्फ़ी आसानी से सेट नहीं हो पाएगी। ये देखिए इसका एक छोटा सा बॉल सा बन रहा है, इसका मतलब ये परफेक्टली कुक हो चुका है। आप चाहें तो इसे एक से दो मिनट और कुक कर सकते हैं, लो फ्लेम पर ही आपको पकाना है। तो बर्फ़ी बहुत ही बढ़िया से बहुत ही जल्दी से सेट हो जाती है। अगर आप इस टाइम पे बंद कर देंगे गैस को तो आपको इसे थोड़ा ज़्यादा टाइम छोड़ना पड़ेगा, मतलब लगभग ओवरनाइट आप छोड़ेंगे तब बर्फ़ी आपकी सेट होगी। तो मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा और पका लूँगी और उसके बाद मैं यहाँ पर एक ट्रे ले रही हूँ जिसको मैंने पहले से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें इसके लिए कोई भी प्लेट या फिर थाली को ग्रीस कर लें जिसमें भी आपको इसे जमाना हो। और अब हमारा जो तैयार किया हुआ मिक्सचर है इसको हम थोड़ा सा पहले ठंडा करेंगे। किस तरीके से ठंडा करना है, इस तरीके से देखिए स्पैचुला से चलाते हुए आपको ठंडा करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है वरना फिर ये जम नहीं पाएगी। और आप इस मोमेंट पे चाहें तो इसके पेड़े भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम इसकी बर्फ़ी बना रहे हैं तो इसीलिए बस इसे हल्का से इस तरीके से मैश करते हुए आपको करना है ताकि इसमें कहीं भी कोई लम्स हो या कुछ भी हो तो वो आसानी से फूट जाए, एकदम स्मूथ और एकदम मुँह में घुल जाने वाली बर्फ़ी हमारी रेडी हो जाए। तो ये देखिए लग रहा है ना बिल्कुल मावा जैसा टेक्सचर, और ये milk powder है, ये कोई भी नहीं कह सकता। और ये देखिए अब मैं यहाँ पर इसको ट्रे में डाल दूँगी। नॉर्मली जो मार्केट में भी आप milk powder की burfi खाते हैं वो नॉर्मली वाइट कलर की होती है और वो देखने से ही पता चल जाता है कि ऑब्वियसली वो milk powder से बनी हुई। लेकिन ये बर्फ़ी जब आप बनाएंगे और एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा, आप डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाएंगे कि इसमें मावा नहीं है, ये बिल्कुल मावे जैसा टेस्ट देता है।
और इससे पहले मैंने अपने चैनल पे एक रेसिपी शेयर की थी, उत्तराखंड की फ़ेमस बाल मिठाई की रेसिपी, जो कि बिल्कुल ही बिल्कुल इसके टेस्ट से काफ़ी रिजेंबल करती है। वो मावे की प्रॉपर मिठाई थी और जिसको मैंने मावे से तैयार किया था, लेकिन ये मिठाई भी उसी को बिल्कुल टक्कर देती है, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप भी एक बार इस तरीके से रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर से चांदी का वर्क लगाया है, मोटा पतला कैसा भी आप इसे रख सकते हैं। तो मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा पका लिया था, इसलिए बस इसे तीन घंटे के लिए छोड़ दूँगी ताकि ये पूरी तरह से सेट हो जाए। उसके बाद हम इसके पीसेस को कट करेंगे। ये बर्फ़ी बहुत ज़्यादा टाइट नहीं जमती है, हल्की सी लूज़ ही रहती है और इसका हल्का सा चुई टेस्ट होता है, मतलब खाने के बाद आपको हल्का सा टॉफ़ी जैसा टेस्ट होता है ना, वो आपको आएगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखिएगा अपने घर में। आपको पसंद आई हो रेसिपी तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से कट कर लिया है और ये हमारी बर्फ़ी जो है बहुत ही बढ़िया से कट होके रेडी हो गई है। आप इसे भोग प्रसाद के लिए बना सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और हाँ, बाल मिठाई की रेसिपी को देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस रेसिपी को देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.